जय माता रानी दोस्तों, Neeta vikram चैनल में आपका स्वागत है। मैं हूं आपकी दोस्त नीता। माता रानी के नाम का जयकारा लगाएं, कमेंट सेक्शन में जय माता रानी लिखें। गुरु ब्रह्मा गुरुर् विष्णु गुरुदेवो महेश्वरा, गुरु साक्षात परम ब्रह्मा तस्मै श्री गुरुवे नमः। दोस्तों, गुरु जिसके जीवन में होता है उसके जीवन में किसी भी तरह के शोक, रोग और कष्ट नहीं आते हैं। गुरु अपने शिष्यों को ज्ञान दे के जीवन के अंधकार को दूर कर देते हैं। इसलिए आज मैं आपको बताने वाली हूँ 5 जुलाई 2020 की तारीख, इस दिन पे जब गुरु पूर्णिमा का शुभ अवसर आएगा उस दिन पे आप किस तरह से अपने गुरु का पूजन करिए, और यदि अभी तक आपके पास कोई गुरु नहीं है तो आप क्या विशेष पूजन इस दिन पे कर सकते हैं। और इसके अलावा एक बहुत ही खास उपाय जिसे यदि आप कर लेते हैं तो आपके जीवन में दुख और कष्ट से आपको ज़रूर मुक्ति मिलेगी। दोस्तों, आपके जीवन में गुरु का विशेष स्थान होता है। जिसके जीवन में गुरु होता है उसे जीवन का लक्ष्य या उद्देश्य की प्राप्ति हो जाती है। ओम अस्तो मा सदगमय, तमसो मा ज्योतिर्गमय, मृत्योर्माम अमृतम गमय। ओम शांति, ओम शांति, ओम शांति। जिसके जीवन में गुरु आता है वो सदमार्ग पर जाता है, उसे ज्योति की प्राप्ति होती है और मृत्यु से अमृत की प्राप्ति हो जाती है। देख रहे हैं दोस्तों, गुरु की महिमा कितनी विराट है। आपके जीवन को पूरी तरह परिवर्तित करके रख देता है आपका गुरु। दोस्तों, गुरु का ज्ञान ही आपके जीवन को प्रकाशित करता है। इसलिए सभी को हम अपने गुरुओं को प्रणाम करना चाहिए। गुरुओं के बारे में हमेशा अच्छी विचारधारा रखनी चाहिए, गुरु के आदेश का पालन करना चाहिए। और दोस्तों, गुरु पूर्णिमा के इस विशेष शुभ अवसर पर अपने गुरु को याद करिए, उन्हें आप हाथ जोड़ के प्रणाम करिए, नमन करिए। हालांकि बाहर कोविड नाइन्टीन है, इस समय पे बहुत सारे लोग जो अपने गुरु से मिलना चाहते थे, तड़प रहे होंगे मिलने के लिए, वो नहीं मिल पाएंगे। पर आप अपने घर में कैसे इस समय पे गुरु पूर्णिमासी की पूजा कर सकते हैं, ये इस वीडियो में आप जान लीजिए। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करें उसके पहले यदि आप Neeta vikram चैनल पे पहली बार आए हैं, इसे ज़रूर सब्सक्राइब करें। वीडियो के नीचे बने हुए लाल रंग के सब्सक्राइब के बटन को प्रेस करिए, बाजू बनी हुई घंटी या बेल के आइकन को प्रेस करिए। निःशुल्क है, फ्री है, और साथ ही साथ व्रत त्योहारों संबंधी सभी जानकारी यहाँ पे प्राप्त करिए। आज की वीडियो को लाइक करना, फैमिली फ्रेंड्स में सबके साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। चलिए दोस्तों, वीडियो जल्दी से शुरू कर देते हैं। गुरु पूर्णमासी या व्यास पूर्णमासी 5 जुलाई 2020 की तारीख को है। इस दिन आषाढ़ मास के शुक्ल पक्ष की 15वीं तिथि है, जिसे हम पूर्णमासी की तिथि कहते हैं। इस दिन पे गुरु वेद व्यास जी का जन्म भी हुआ था। उन्हें हम कोटि-कोटि नमन करते हैं, क्योंकि हिंदू धर्म के चार मजबूत स्तंभ जिन्हें हम वेद कहते हैं, वह वेद व्यास जी की ही द्वारा बताए हुए स्तंभ हैं। दोस्तों, गुरु ऐसा होता है जो आपके जीवन के अंधकार को दूर कर देता है।
इसलिए हमें अपने गुरुओं को नमन करना चाहिए और उनसे आशीर्वाद लेना चाहिए। दोस्तों, आज का विशेष उपाय बहुत खास है। यदि आप ये उपाय करते हैं तो फॉर श्योर आपके जीवन में यदि कोई बहुत बड़ी परेशानी चल रही होगी या कभी आएगी तो आपको आसानी से उसमें से निकलने का रास्ता मिल जाएगा। दोस्तों, इस दिन पे जो श्री पर्णी वृक्ष है उसकी एक चौकी ली जाती है, उस पर कोई धुला हुआ या साफ एकदम कपड़ा बिछाया जाता है और उस पर बारह बारह रेखाएं खींच के व्यासपीठ बनाया जाता है और इस तरह से आप अपने गुरु का पूजन करने के लिए व्यासपीठ बना सकते हैं। परंतु ये सब सामान आपको यदि लॉकडाउन में नहीं मिलने वाला है तो आप अपने घर पे एक छोटा सा पटा रखें गुरु के श्री चरण बना के। यदि आपके गुरु इस दिन पे नहीं आ रहे हैं तो आप उनके श्री चरणों को हाथ से मार लीजिए, आटा ले लीजिए, रोली कुमकुम जो भी आपको मिलता है उनसे गुरु के श्री चरणों को मारिए और वहाँ पे उनका पूजन करिए, वहाँ पे दीपक जलाइए, गुरु की वंदना करिए। गुरु दीक्षा के समय कोई ना कोई गुरु मंत्र दिया जाता है, उसका एक माला जाप ज़रूर करिए। गुरु के लिए जिस भी तरह का भेंट पूजन अर्चन का आप सामान लाए हैं वो ज़रूर आप वहाँ पे रखिए और उन पे थोड़े से अक्षत पुष्प इत्यादि और कुछ दक्षिणा रख के गुरु के निमित्त संकल्प करिए कि जब भी यदि हम इस दिन अपने गुरु से नहीं मिल पा रहे हैं तो जब भी हम अपने गुरु से मिलेंगे उन्हें ये दक्षिणा या भेंट अवश्य दे देंगे। दोस्तों, गुरु के चरणों का ध्यान करिए। जब भी आपने इससे पहले कभी गुरु पूजन करा होगा उस दिन का ध्यान करिए। गुरु ने आपको जो ज्ञान दिया है आप उसका ज़रूर ध्यान करिए कि वो आपसे क्या एक्सपेक्टेशन रखते हैं। अपनी मेमोरी को रिवाइज करिए जिससे कि आपको अपने जीवन में जो नई ऊर्जा का संचारण चाहिए वो आपको मिलेगा। दोस्तों, अब हम बात कर लेते हैं गुरु के विषय में। हम सभी अपने जीवन में अपने गोत्रों के नाम से जाने जाते हैं। जब भी कोई पूजा पाठ होती है ब्राह्मण यही पूछते हैं आप अपना गोत्र बोल दीजिए। दोस्तों, ये जो गोत्र हैं ये हमारे ऋषियों के गोत्र हैं, जैसे कश्यप, वशिष्ठ, इस तरह के जो गोत्र हैं आप सबने ये गोत्र सुने होंगे। ये गोत्र हमारे ऋषियों के नाम पे हैं। ऐसा क्यों? क्योंकि दोस्तों पुराने ज़माने में अपने पिता, जिसे हम अपना पिता कहते हैं, जिन्होंने हमें जन्म दिया, उसके बाद जो हमारे जो दूसरे पिता होते थे वो हमारे गुरु होते थे। और दोस्तों सारे जो भी गुरु थे, यानी जितने भी ऋषि मुनि थे, कश्यप ऋषि, विश्वामित्र ऋषि, ऋषि वशिष्ठ, सभी ब्रह्मा जी के पुत्र माने गए हैं। और दोस्तों ब्रह्मा जी जिनकी स्तुति करते हैं वो हैं पराशक्ति महादेव जी, इन इनकी पूजा वो करते हैं। तो दोस्तों इस तरह से इन सभी लोगों का इस दिन पे पूजन स्मरण करा जाता है और हमें ये ज्ञान होता है कि हमारी आत्मा उस परमात्मा का एक रूप है, वो हमारे परम पिता परमेश्वर हैं।
इस तरह से दोस्तों विभिन्न ऋषिगणों का नाम लेके इस दिन पे पूजा अर्चन आवाहन करना चाहिए। व्यास जी, सुखदेव जी, गौड़पाद जी, गोविंद स्वामी जी, शंकराचार्य जी और साथ ही साथ दोस्तों विवेकानंद जी का भी मैं यहाँ पे ज़रूर नाम लूँगी। गुरु विवेकानंद जी, जिन्हें मैं बहुत ही ज़्यादा अपने मन से गुरु मानती हूँ। इसलिए आप जो भी, जिस भी इंसान को आप अपने गुरु के तुल्य मानते हैं, आप उनका स्मरण करके पूजा पाठ करिए। और वहाँ पे आप अपने पिता, पितामह, भाई को भी गुरु का स्थान देके उनका पूजन कर सकते हैं। दोस्तों पूजन करने के बाद अब हमारी बारी आती है इस दिन का विशेष उपाय ज़रूर जान लें। दोस्तों यदि आपने अपने जीवन में कोई गुरु धारण करे हैं, जो भी गुरु जिन्हें आप ज्ञानी समझते हैं, जो आपको जीवन में पथ प्रदर्शक होके आपके जीवन में आपको क्या करना है क्या नहीं करना है, ऐसे समय पे ज्ञान देते हैं। कई बार दोस्तों ये गुरु ज़रूरी नहीं है कोई संस्कृत बोलने वाले, पूजा पाठ कराने वाले गुरु हों, या आपके स्कूल के गुरु हो सकते हैं, आपके घर में आपके पिताजी हो सकता है आपके अच्छे गुरु हों। जिस भी व्यक्ति से आप अपने जीवन का ज्ञान ले रहे हैं, यहाँ मैं उस गुरु की बात कर रही हूँ। इस दिन पे दोस्तों ये बहुत विशेष दिन है। यदि आप इस दिन पे उनसे कोई चीज़, चाहे उनका कोई पेन हो, उनका कोई रुमाल हो, जो भी चीज़ वो आपको देना चाहें अपनी इच्छा से, यदि आप उनसे कोई भी चीज़, आप उनसे बोलिए जाके कि आप मुझे जो चीज़ देना चाहें आप दे दें, मैं आपका आशीर्वाद समझ के रखना चाहता हूँ। वो आपके जो भी गुरु आपको जो भी चीज़ दे दें, आप उसे बहुत संभाल के रखिए। और दोस्तों जब आपको लगे आप भारी संकट में हैं, आपको कोई रास्ता दिखाई नहीं दे रहा है, उस वक्त पे दोस्तों वो जो गुरु ने आपको चीज़ दी है उस चीज़ को आप हाथ में पकड़िए या अपने पास रखिए। दोस्तों जो हमारा पूरा ब्रह्मांड है ये वाइब्रेशंस पे बेस्ड है, हमारी एनर्जीज पे बेस्ड है। तो ये जो एनर्जी होती है ना, आपके गुरु की एनर्जी, जो आपको पता है आपके जीवन में कभी आपको धोखा नहीं देगी, हमेशा आपको पॉजिटिव रिजल्ट देगी और अच्छा रास्ता दिखाएगी। जब इस एनर्जी की कमी हो जाती है तो हम मुसीबतों में फंस जाते हैं, पर यदि वही एनर्जी उस वक्त हम उससे कई गुना अधिक स्थान पर लाके गुरु से प्राप्त कर लें तो वो एनर्जी हमारे जीवन में जो भी बड़े से बड़े कष्ट हैं उनसे हमें मुक्त करा देती है। ये दोस्तों एक ऐसा उपाय है जो आपको सुनने में भले अभी इतना प्रभावशाली न लगे, पर जो लोगों ने भी इस उपाय को करा है, अपने गुरु का चिंतन मनन करते हैं, रोज़ पूजा करने से पहले या सुबह उठने के बाद सबसे पहले देवी देवता का ध्यान करते हैं, फिर अपने माता पिता का ध्यान करते हैं और फिर अपने गुरु का ध्यान करते हैं, उन लोगों के जीवन में आप देखेंगे कितने बड़े परिवर्तन होते हैं। क्योंकि आपके गुरु, आपके माता पिता और आपके ईश्वर यदि आपकी ज़िंदगी में है तो आपको ऊपर जाने से कोई नहीं रोक सकता। अब दोस्तों पूजा पाठ में इसके अलावा जो भी आप मिठाई, फल, मेवे इत्यादि चढ़ाना चाहते हैं, विधिवत जैसे भी आप गुरु पूजन करना चाहते हैं वैसे पूजन करिए और पूजा के आखिर में क्षमा प्रार्थना अवश्य करिए, अपने गुरु के आदेश का पालन करिए।
वेदों का पाठ पठन अवश्य करिए, क्योंकि दोस्तों अब चौमासा शुरू हो गया है और ख़ास तौर पे जो पूर्णमासी का दिन है यह सन्यासियों का चौमासा आरंभ होने का दिन है। इस दिन से सभी ऋषि संत लोग एक ही जगह पे वास करते हैं और वहाँ पे ही सब लोग उनका सत्संग का प्रवचन सुनने आते हैं या श्रवण करने आते हैं। इस कारण दोस्तों अब जो मास आने वाला है उसे श्रवण यानी श्रावण का मास भी कहते हैं, जिस समय में ग्रंथों को सुना जाता है, समझा जाता है, क्योंकि आत्मीय शुद्धि के लिए मनुष्य हमेशा मांगलिक कार्यों में उलझा न रहे, इसलिए खासतौर पे ये चार महीने का समय होता है जब गुरु अपने जो भी उनके पास ज्ञान होता है उसकी शिक्षा जन सामान्य को देते हैं, जिससे कि उनका उद्धार हो, उनकी आत्मिक शुद्धि हो और आत्मा का ज्ञान बढ़े और आत्मा में ग्रोथ हो। इस तरह से दोस्तों इन बातों का ध्यान रखते हुए गुरु पूर्णमासी के अवसर पे सभी गुरुओं को कोटि-कोटि वंदन करते हुए, अपने गुरु को कोटि-कोटि वंदन करते हुए, जिससे कि मेरे जीवन में भी ज्ञान बढ़े और ज्ञान का प्रकाश बढ़े, ऐसी कामना करती हूँ आपकी लाइफ में सब कुछ पॉजिटिव हो। और जल्दी ही मैं आपके साथ एक नया वीडियो लेके मिलूंगी। तब तक के लिए नमस्ते दोस्तों, जय माता रानी। अपना अपने परिवार का पूरा ध्यान रखिए। कोविड नाइन्टीन का समय है, इसलिए आप लोग कहीं भी बाहर मत निकलिए। गुरु से आप इस दिन पे फ़ोन पे बात कर लीजिए, हो सके संभव हो तो गुरु जी को भी आप अपने जो भी समाचार हैं वो दीजिए और बातचीत करिए। और मेरे साथ भी जो भी आपकी मेमोरीज़ हों, अच्छी मेमोरीज़ हों, वो आप ज़रूर शेयर करिए कि आप गुरु पूजा कैसे करते हैं। ज़रूर मैं पढ़ूंगी और मुझे बहुत अच्छा लगेगा। जय माता रानी दोस्तों, अगली बार फिर मिलेंगे, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए।